तो नमस्कार स्टेंड आज की जो मैं वीडियो में लेकर काया हूँ यह हमारे पास जो भी मोबाइल फोन आते हैं उस मोबाइल फोन के अंदर जो डायोड एक कंपोनन लगा होता अगर वो खराब हो जाता है तो उसका क्या यूज होता है उसको मोबाइल फोन में कैसे पैचान करना जाता है उस तो पैचाने का तरीका क्या होता है इसके बारे में आज आपको वीडियो देने वाला हूँ की डयोड के बारे में जैसा कि दोस्तों आपने पिछले वीडियो में देखा हुआ है कि जितने भी सारे मुबाइल फोन के जो सम्मान दीए अपनी जो क्लास चल लए है जिसमें हाड़ वेर करने जितने भी सारे कंपोनेंस आते हैं जैसे तुमारे रजिस्टर है कैपेशीटर रेक्वाइल है कुल म क्या काम करते हैं, उनका नाम क्या होता है, उनका काम क्या होता है, उसका टेस्टिंग क्या होता है, उसको चेक करने के तरीका क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में आपको एक एक करके स्टेप बाई स्टेप आपको वीडियो दे रहा हूं, वीडियो में बहुत सारी ऐसे स हैं जो लोगोंने कमेंट किया है कि सर मुझे वीडियो के मात्यम से बहुत सारी चीज़ों के बारे में सीखनों के मिला है या बहुत सारी चीज़े हमको समझ में भी आ रही है तो यह PCP जो लगी होती है PCP के अंदर जितने भी सारी कंपोनेंस लगे होते हैं यह सारे कंपोनेंस क्या काम करते हैं इनका नाम क्या होता है इनका काम क्या होता है इनका वर्किंग क्या होती है इनका टेस्टिंग क्या होती है तो बहुत सब चीज़ों के बारे मैं आपको इस्टेप बारे में समझ में भी आ रहा है बहुत ऐसे इस इस्टुएंट्स हैं जिन लोगों पर आपको बना मत्रा करने लिए आपको काम करने के लिए। लेकिन अगर इन सब चुजों के बारे में पूरा डिटेल में जानकारी चाहिए तो कहीं ना कहीं हमको थोरा सा ट्रेनिंग लेना पड़ता है तो मेरा नाम रागवेंदर और मैं इटेक शुट कानपु से बात कर रहा हूं जहां पर आपको मोबाइल फोन है लैप्टाप इस तरीके से रिपेरिंग के टेक्निकली पोस्ट करया जाता है यह कोस्मादर 45 दिन का होता है 45 दिन के अंदर आप जीरो लेवल से लेकर कि हीरो ल बारे में हम लोग सीखेंगे तो डाइवोड हमारा क्या रहता है डाइवोड एट एलक्ट्रोनिक कंपोनेंट है जो सप्लाई को वन साइड पास करता है तो डाइवोड हमारा क्या होता है डाइवोड एक अलक्ट्रोनिक कंपोनेंट है जो सप्लाई को वन साइड पास करता है क्या काम करता है सप्लाई को वन साइड पास करता है जो अभी हमारी सप्लाई होती है उस सप्लाई को क्या काम करता है one side की तरह पास करता है तो यह एक electronic component है जो supply को one side पास करता है दूसरी बात क्या होता है mobile phone में light glow करता है क्या काम करता है mobile phone में light glow करता है जो आपके mobile phone जो रोस्नी होते है उजाला होता है वो कहां से आता है डावड ही होता है जो mobile phone रोस्नी देता है उजाले देता है तो डावड एक electronic component होता है जो supply को one side पास करता है mobile phone में light को glow करता है रोस्नी देता है जो आपके उजाला आता है वो डावड के माधियम से आता है अब बात करेंगे डावड हमारा दिखने में कैसा होता है real shape real shape का मतलब होता है वास्तिविक आकार उसको plate में देखा कैसे जाता है पैचाना कैसे जाता है बोड के अगर आप बात करेंगे तो बोड में जो डावड लगा होता है यो दो पिन का होता है black color का होता है दो पिन का होता है उसके बाद इसमें 4 पिन होती है black color का होता है 5 पिन का होता है मैं दो पिन का भी होता है 4 पिन का भी होता है तो तीन तरीके design में आता है 2 पिन, 4 पिन और 5 पिन इसे हम लोग 2 पिन का बोलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं 4 पिन का इसे हम लोग बोलते हैं 5 पिन का तो तीन तरह के डायोट जो होते हैं जो हमारे mobile phone में देखने में लगे होते हैं और इसी तरीके से एक और डायोट आता है छोटा सा इस तरीके से लगा होता है यह बात कर रहे हैं, रियल सेव कार, रियल सेव के बाद हम लोग बात करते हैं, इसका डिनोटिंग लेटर, इसका डिनोटिंग लेटर D होता है, या वी भी होता है, बात करेंगे सिंबल की, तो इसका इस तरीके से, इस तरीके से, तीर की तरह एरो की तरह सिंबल होता है, अब बात करते हैं working की, डैवोड का क्या काम होता है, डैवोड का हमारे mobile phone में बहुत सारे अलग-अलग तरीके के काम होते हैं, एक तो सबस्थे पहला काम होता है, AC को DC में करना, पहला काम, दूसरा काम होता है fixed voltage देना, fixed voltage देना, बेकुल बराबर voltage देना, तीसरा काम होता है, रोसनी देना, उसके बात चौथा होता है, photo sensor, photo sensor group में diode काम करता है, मलब से sensor diode भी बोलते हैं, जो हमारा AC को DC में काम करना, इसको हम लोग semi conductor diode बोलते हैं, कौन तो बोलते हैं, semi conductor diode बोलते हैं, जो fixed voltage देता है, उसको हम लोग जीनर diode बोलते हैं, उसके बाद जो हमारे mobile phone में रोसनी देता है, light जलाता है, जो उजाला होता है, रोसनी होती है, उसे हम लोग LED diode बोलते हैं, जो photo sensor के रूप में काम करता है, इसको हम लोग sensor diode बोलते हैं, तो इस तरीके से ये हमारे diode के क्या होते हैं, काम होते हैं, जो हमारे जितने भी mobile phone होते हैं, सारे mobile phone में हमारे working करते हैं, अब हम बात करेंगे, diode को check कैसे करते हैं, diode को check करने के तरीका क्या होता, diode के testing कैसे करते हैं, डावर को टेस्टिंग करने के लिए टेस्टिंग, डावर को चेक कैसे करेंगे, डावर को चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा मल्टी मीटर को B point पर set करते हैं मल्टी मीटर को क्या करते हैं मल्टी मीटर को हम लोग B point पर set करते हैं चेक करने पर one side value दे तो okay मल्टी मीटर को B point पर set करते हैं चेक करने पर one side value दे चेक करने पर कहतेगा one side value दे तो okay है अब बात करते हैं यदि faulty condition के बात करते है faulty मल्टी मीटर को B point पर set करते हैं चेक करने पर one side value दे तो okay faulty value ना दे beep दे या बर्न हो जाए जल जाए ऐसा कुछ हो जाए तो हमारा खराब है लेकिन मल्टी मीटर को जो B point पर चेक करेंगे चेक करने पर one side value देता है तो सही है दूसरी बात का अगर आप इसी में light को चेक करेंगे तो light glow हो जाएगे light बना जब LED को चेक करेंगे तो LED चेक करने पर हमारा ख्या हो जाएगा जल जाएगा तो यह मैंने आपको डायोड के बारे में बता है कि डायोड को हम लोग कैसे चेक करते हैं कैसे पैचानते मैं एक बार फिर आपको अच्छे समझा देता हूँ कि अगर आप बोर्ट चेक हो रहाइगे हो यह सप्योगे और मोबाइल फौन कने लाइट गोलो करता जो आपका रोस्म होता हूँ जाला होता वियूंत के मादयूंस हुआ है ऐसे करे सकते हैं यह जसरे बीन का होता है चार पिन का होता है पासपिन का है है यह 002 होता ह। इसका denoting letter D या V होता है, इसका symbol होता है, तीर की तरह निसान होता है, इसका काम होता है AC को DC में करना, पहला काम होता है AC को DC में करना, फिक्स बोल्टेज देना, रोस्नी देना, फोटो सेंसर के रूप में काम करना, अब बात करते हैं इसका टेस्टिंग के, टेस्टिंग की बा तो यह मैंने आपको डैवोड के बारे में आपको बताया हुआ है अब हम लोग चलो अपने सिस्टम में चलते हैं और इस डैवोड को थोड़ा सा पैचानते हैं मदर बूर्ड में कि जैसे डैवोड लिख करके हम अपने पीशीव में डालते हैं कि यह देखें यह हमारे मोबाइल फोन करने डैवोड कैसा लगा होता है यह आपको थोड़ा सा इसमें फोटो दिख जाएगा यह देखें डैवोड दिखने में आपको मोबाइल फोन में ऐसे दिखते हैं अगर आप पीशीव में देखेंगे तो इस तरीके के डैवोड दिखते हैं यह देखिए दो पिन का होता है इस तरीके से अगर आप डैवोड के बात करेंगे डैवोड दो पिन का होता है साइड में इसके दो पिन पाई जाती है तू पिन होती है यह देखिए अगर आप इसको PCB में देखेंगे इस तरीके डायोड का क्या होता है symbol होता है, anode कैथोर करके define होता है ये दो पिने पाई जाते है, mostly ज़्याद डायोड पाई जाता है टू पिन का होता है उसके बाद आप PCB में देखेंगे तो PCB में इस तरीके से डायोड आपको दिखने को मिलेगा जितने भी mobile phone होते हैं सारे mobile phone के अंदर ये 2 pin का डायोड पाया जाता है अगर आप देखेंगे तो इसका relative में फोटो ऐसा दिखता है अधिस में पैचान सकते हैं कि देवड़े अब हम लोग क्या करते हैं कि फोटो में समझ के में, माया किसा कि तीजह देखता है मतर बोड में 16 बात करेंगे कि एक पीचेश पीम्हे पहिंटलाम हमारा पर जैसे हमारे का जिए कि ये जैसे हारे पास मोबाइल फोन का बॉर्ड हैaver में आम लोग पाइचाने ले अगर आप देखेंगे जैसे यह छोटे-छोटे two pin के लगे हैं, यह हमारे डैवर है, मैं थोड़ा सा आपको मार करके बताता हूँ, तकि आपको अच्छे समझ में आए, यह जिसे two pin के लगा है, यह आपका डैवर है, यह सारे आपके mobile phone में जो लगे हुए, यह जिसे two pin के लगा है, इसे डैवर बोल देंगे, तो चेक करने पर क्या देगा, वैलू देगा, क्या देगा, वैलू देगा, अगा चेक करने पर हमारा वैलू देता है, तो हमारा क्या है, सही है, अगा चेक करने पर हमारा वैलू नहीं देता, तो हमारा यह क्या है, खराब है, हम लोग जब इसको चेक करेंगे, त यह जिनके मगईंत हो जाती है यहां पर लाइन के चितने से मोबाइस ने हैं अशरू हो जाती है तो वहां पर स्वार्टींग आजाएगी क्राब हो तो यह मैंने आपको दैउड के बारे बताया और मैं थोड़ा साब को LED बहु दिखाता हो क्यानी दिखता है जो हमारे display लाइट में लगा होता है जो बलब होते है और वो डिस्पेले बलब के अंदर LED लगा होता है और LED को हम लोग कई से पैच्छानेंगे देखें यह बोड है इस बोड के अंदर देखेंगे यह जो लगें दोनों डायोड लगें क्या लगें है डायोड है उसके बाद यह दो पिन का लगा है यह भी डायोड है अब यह तुमा प्राइके के कई सारी प्रॉब्लम हा जाती है हम लोग थोड़ा से LED को देखते हैं जैसे अगर मैंने आपको बताया यह देखें यह हमारे पर प्रीपेड मोबाइल फोन है और इसमें से जो वाइड कलर के लगे होते हैं इनको हम लोग LED बोलते हैं क्या बोलते हैं LED यह यह लगा हुआ है यह आपका लगा हुआ है यह आपका लगा हुआ है उसके बाद यह आपका लगा हुआ है तो यह आपका क्या है इन्हें बोलते हैं LED का पूरा नाम होता है लाइट इमिटिंग डैयोड क्या नाम होता है लाइट इमिटिंग डैयोड जितने भी मोबाइल फोन हम आती हैं जिनको हम लोग इसके माध्यम से रेपैर करते हैं तो दोस्तों यह मैंने आपको बताया कि LED कैसा होता है LED दिखता कैसे इन चीजों के बारे में आपको बताया है अब लोग मैं बोर्ड में आपको दिखाता हूं बोर्ड में डैयोड और कैसे होते हैं कैसे दिखते हैं है कि यह दोस्तों मैं आपको प्रैटिक्रल करा रहा हूं हरा हाँ हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे आप इसको समझेंगे मैं और हमलों में दich लिए यह दू violi कि आदेखा फमने आपको बताने आप पैचाने गैसे किए हमारा दो पिन चाहुर गाल हाँ यह से भूलते मधेर गवारे में कि किस तरीके से हमारे मॉबाइल फिर में डै रगा मैंने आपको बता कि किस तरीके से हमारे बारे पार जो भी मोबाइल फोन आते हैं उस मोबाइल फोन के अंदर जो छोटे-चोटे अंदर आपको वर्किंग करते हैं क्या काम करने के तरीका होता है तो आज हमने डायोड के बारे बताया कि डायूट को हम लोग कैसे परचाने के जेक करें तो आज की वीडियो को आपको कैसे लगी और आपको समझ में आया गया आपदने और नी mayo को पूरा देखे चैनल में ऑर भी यन वीडियो को आप सारे और वीडियो पढ़े आते हैं उनको मातर पैतालिस दिन का कोस कराते हैं पैतालिस दिन के अंदर एसे लेके जैड़ तक सभी मुबाइल फॉन को डिपैर का नाम आपको सिखा देते हैं ठीटिकल और प्रेटिकल दोनों माध्या में ट्रेनिंग होता है ठीटिकली भी सिखा जाता है अभी यहां पर बहुत सारे ऐसे स्टेंट हैं जो क्लास करके चले जाते हैं फिर उसके बाद साम को भी बहुत ऐसे बच्चे हैं जो होस्टल वाले बच्चे हैं अगर क्लास में प्रेक्टिकल करना चाहें तो वो लोग प्रेक्टिकल कर सकते हैं प्रेक्टिस कर सकते हैं यहां पर बहुत ऐ से सरना का रहता है आरनी और दो पहर करते हैं पहर जही किन्याहता है जो उसी बाइं दोने हमें उसी को पञाएं SUBSCRIBE जलदी सीख लेते हैं ताकि उनको प्लान होता है तहक Hog Live क्त फॉर्व इस चारे सी इन करना है जब तक को में था सब्क्राइबन," तो आप चिछी तरीक हैं, तो सफल तभी हो सकते हैं, जब आपको खुद नॉलेज हो, अगर आपको खुद नॉलेज नहीं होתएगे, तो सफल ता कि सबसे बड़ी अच्छी कहानी अई होती है, कि आपको कोई बी काम करने जाये, वह काम करने के तORburn, कि आपको खुद बखुद आना चाहिए। अगर आपको खुद नहीं आता तो मुझे नहीं लगता कि उतना बहतर रिजल्ट आपको अभी जिन्दगी में पा सकते हैं तो दोस्तो आज हमने डायोड के बारे में सिखा हुआ है डायोड के बारे में समझा हुआ है और कोई भी प्राब्लम कोई भी दिक्कात आती है तो आज में डायोड को वीडियो बनाया हुआ है तो बहुत ऐसे जो एसमे बहार को एस्टेंट है जो लोग कमेन्ट कर रहे हैं कि सर मुझे वीडियो के मदर्दम से मुझे बहुत अच्छा समझ में आया बहुत अच्छा सीखनों के मिला इसमें से मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे पर बांदा के स्टुडेंट हैं रवी करके हैं उनसे मेरी बात हुई थी कल परसों में बात हुई थी तो उन्होंने बोला कि सर मैं मोबाइल फोन रिपेरिंग का को सीखने के लिए मैं पहले कहीं और रहा था मैंने वहाँ पर हजाद दोजार उपार देख करके वहां पर रिजिस्ट्स अब करा लिया लेकिन बात में जब से उनका वीडियो देखने के बाद आपका वीडियो मिला तो मुझे एक-एक करके वीडियो में सारा टॉपिक धीरे धीरे करके के लियर होता रहा और एक चीज का मैंने प्रोपर वे में मैंने नोर्स बना रखा है और यह समझ रखा है कि सर कैसे स्टेप बाइश्टेप सिखा रहे हैं तो सजी समझ ले जब से मैं 6-7 दिन वीडियो मैंने आपका देखा तो मुझे खुद ऐसा दिल से इच्छा हुआ कि यार और भी वीडिय करके चाहूंगा लेकिन वीडियो के माधियम से मुझे सजी एक महीना हो गया क्लास तरते करते मैंने वहाँ पर पैसा दो जारो पर दे दिया उसके बाद भी मैंने डिनाई किया अब मैं चाहता हूँ कि आपकी वीडियो के माधियम से जब मुझे इतना सीखनों को मिला जा करके अगर ट्रेनिंग सेंटर में सीखोंगा तो मुझे किटना नहीं समझ में आएगा जो हमारे डौट से हमारे दूर हो जाएंगे दूसरी बात कि हमारा जो प्रिक् Eisen कल है các हेजह प्रिकल वह अच्छी तरीके से ओगएगा तो इस तरीके से दोस्तों उन्होंने आज म मिलना है तो बहुत अच्छी बात है और इन सब चीजों के बारे में जिखें अच्छे तक आपको समझ में भी आजाएगा और मैं आपको मिलाना चाहेता हूं कि हमारे पास आजीची है जो मुल्ब भिहाद से रहने वाले हैं वो इस समय पर अभी है कि उसवह सिख रहे हैं कैसे को सीक रहे हैं तो मैं आपको क्योंकि इस Cette में कर तो मिलें अपे इनका सॉप्टर के बारे में रेफ़ी काम पहले से जानते हैं, इस लाइन में बहुत अच्छा इंट्रेस्ट है, लेकिन जब से वीडियो मिला तो इनों ने देखा तो बड़ा अच्छा लगा तो आद सर्ने त्रेणिंग सेंटर को जोइन किया हुआ है, और सिर्मने में बोला है ''कि सर मिरे वाइंप दस से 15 वे समय है I 시 Varum सोने के लावा चाहों तो मेरा दिन दात समय ले लो双किन हंको बद जल्द जल्द गहरां सिखाा दो ताके हमारा काम अंपर वेश में घृ आख थाल उसी खया peso कम कर के जया को और सु काम से हैं और मेरा इंट्रेस्ट था कि थोड़ा जोड़ा टेक्निकल नोलेज भी हो और एक मैं अपना एक सौप की खोलू जो कि वो सौप तो मैं ना बेट पाऊं लेकिन नोलेज रहे ताकि जो लोग काम करेंगे ताकि उनको मैं अच्छा गाइड कर सकूँ इसलिए मैंने एक अपने जनकारी के लिए अपने नोलेज के लिए सर का क्लास जोइन किया हलाकि हमें और भी बहुत लोगों का क्लास देखा है सर के कापी अच्छा क्लास लगा कापी कम पैसे में इनका अच्छा यहां पे सपोर्ट मिलता है बाकी लोग भी कापे अच्छे यहां पे ट्रेनिंग दे हैं इसलिए हम यहां पर दस दिनों के लिए रुके हैं दस दिन में हम सर से रिक्वेस्ट किये कि इतना ही दिन में हमें आप ट्रेनिंग दे दे तैकि मैं काम जो है अच्छे से सीख पाऊंजी तो सर के लिए मैं कहना चाहूंगा सर बहुत महिनत करते हैं सुबह आठ वजे से अगर इस समय टाइम देखा जाएगा तो इस समय पर नौ सबच रहा है लेकिन सर आठ वजे से लेकर के पूरा नौ बजे तक समय देना बहुत बड़ा माईने रखता है और सर पूरा महनत के साथ में पूरा प्रेटिकल करते हैं और सर के अंदर मैंने देखा हुआ है एक चैजर काम कर रहा हूँ लेकिन में बहुत सैंसरी टेंटाइम में तो अफिर्टाइममे में इस टेक्निकल चीज़ों को सीख सकूँ दूसरी बात क्या आता है एक या बात मैं आपको कहिना चाहता हूँ आदमी भल्या ही कुछ जिंदिगी में क्यूंही न बचये लेकिन आदमें अगर फिरी रहता है, खुद खाना बनाता है, खुद की जलीवी रोटी खाता है, तो भी बहुत अच्छी लगते हैं, लेकिन दूसरे के फिलाल कमी निकालता है, लेकिन अपने में कोई कमी नहीं होती है, और सबसे बड़ी अच्छी रोटी होती है, क्यों कि उसका ख बहुत सो लोग आते हैं सीखने के लिए, तो जितना जयता समय देना चाहिए, उतना समय भी दे सकते हैं, और मैं एक लोगों पासर से मिलाना चाहता हूँ, कि जो आज सर जॉब कर रहे हैं, जॉब करने के बाद भी मेरे पास मोबाइल फोन देपेरिंग का कोस सीखते हैं, और हदिस जी हैं, वो अलड़ी पहले मोबाइल फोन में, आठ दस साल पहले मोबाइल फोन में काम कर थे, मैंने एक वीडियो में बताया भी था, कि सर मेरे पास सीखने के लिए हैं, और इतना होने के बाद हैं, अपने पूरे फैमिली का एक्सपेंस से देखते हैं, और फैम सामली के लिए फूचर क्या दे पाएंगे, तो इसलिए सर समझ लीजे, सुबह आठ से दस के बहस में क्लास करते हैं, उसके बाद जाते हैं, ड्यूटी करते हैं, साथ बचे फिर होने के बाद फिर मेरे पास आते हैं, गंटे बर के छुटी मांगते हैं, कि सर हमको घर जाना हैं, उसको प्रैक्टिस करते हैं, असर की बहुत अच्छी मेनत है, आप बताइए सर अपने बारे में, ताकि बहुत ऐसे लोग हैं, जो आज जोब तो करना हैं, लेकिन जोब करने के बाद भी सर निरासा के लाइन में जुड़े रहते हैं, फिर वही काम करते रहते हैं, आं हैरासा भी दे धिया, लेकिन महान देखा, हमने सिर्व कि एक मैना भी सर बाइशन ना को तरीका मालूम ता, ना क्योच मालूम था, और हमारे ताम बरौबाद हो रहते हैं, घ्लाँ हो तो हमने सोचा, लिए यह काम यह नहीं शिखा पाएंगे ना मशिए हो, तय हमने सिदे सिदे हमने कोई जाब कर ले कुछ तो नहोगरी मिले उसके बाद मेला अपना काम चले तो हम 15-16 साल से हम अपने बहुत बड़ी फैक्टरी में काम कर रहे थे लेकिन महां भी हमने रवया यही देखा कि काम काम होता प्राइबेट काम काम होता कब क्या परेसानी कब क्या कोई सपिषिक सुनता है अगर कब चुटी भी लेना है तो वो कहेंगे इसा कि अगल तो लिया था पर्शु तो लिया था ऐसा है आप चुटी नहीं मिल पाएगी उनकी बड़ा ले कब जल्दी बला ले कब ना जाने कि दो है तो यह सब परेसानी देख कि हमने यह सुचा है अपना काम कोई होए अपना काम अगर कोई मिल जाया है अपना काम जिसमें यह अपना काम कर सको और जब इच्छा हूँ अपना आज नहीं करेंगे आज बंद है यह उसके बाद जो हमने थोड़ा तो सर की वीडियो देखी हैंगे सर तो मेरे मन में फिर उमंग आईगी यार तो कि हम तो दो जो जुदिया हैं, बच्चे अब क्या सीखे काम। किसी तो भी कहाँ, बभी चाहिका काम सीखोंगे, आप दक्का कर रहे थे। लेकिन हमने सोचा कि चले इसकी उमर नहीं होती लेकिन हम नौगरी तो करी रहे हैं। लेकिन यह है कि अपने पास अभी भी हमको लग रहा है कि हम सीख सकते हैं को एक प्राबलम फोड़ी है और दिक आइसी वाला काम सीख पाएंगे और इसना महिन काम धुटे में तो सबसे बहुत है कि सबसे हैं कि सिखा डिका सब्सक्राइब कर लिए और इतनी लगन दी कि अपना मास जाते हैं यहां आजाते कर लेते हैं एक दू घंटा उसके मेरी कापी विल्जिने कम हो गया हमको यह लगता कि हम जिंदगी में प्राइब नौकरी के भरोसे नहीं रहेंगे हमको पैसा सब कुछ मिला है लेकि बात कभी कुछ के इतने कभी कुछ हमने यह सोचते अपना अपना काम रहेगा कुछ अपना चार पैसा कमाएंगा आगे बढ़ेंगे जितनी महिनत कर डालो वो पैसा देना उतना ही देंगे जितना दे रहें साथ एक बात मैं आपको और कहना चाहूंगा कि प्राइवेट सेक्ट होता है ने इकना चूटे बच्चे अगरशन को अतना है निख यह जोटा झीलिट में यह साल में हें इक जडिवेट रहें है निके बड़े आदमा मिटने वाली बात हो चुछ इंसान नी मिटा है उत इंसना को ओ सब्सक्राषर करता है अगरम की इसाफ़ से आगर आदम ataई कर रहा है और उसके बाद भी उनको अगर दो बाते सुननी पड़ती तो लगता है यार हम इतना मेंनत करते हैं और यह हम से छोटे होने के बाउजित हमको चार बात बोलते हैं सर मेरा माँस अच्छी एक तम टूट गया थे मॉबाइल काम से हमने का लगा लगारा मोबाइल काम ऐसे तनी आसानी तो कोई सीख ने सकता ना सिखा सकता कोई तो हम दुवारा हमने फिर सोच लिए उसको कदमी नहीं रखा जब फिर मुलाब वो देखने लगा यूट्यूब असे आसान है काम सीख सकते गोशाइब कशा गज़िए तो आस वी सीकर के ही जाये के मेरा 100 मुझे शिखा ने के लिए हर श्क्रण के साथ में कितनी ही मेनत करना करने पड़े लेकिन वह श्क्रण आज अच्छे तरीके से शीख कर जाएंगे आप शर्म करेंगे कि इस वीडियो कामाते हैं से, कि सर देख लेना, अभी सर का मैं वीडियो भी डालूँगा, जब 5-6 महीन हो जाएंगे, सम्तिंग, सर अच्छी तरीके दर सीख जाएंगे, जब इनको सर को रेडी कर दूँगा, तो अपनी मोबाइल फुन की दुकान खुलेंगे, अब खुद का काम होगा, खुद काम करेंगे, तो सर ने इसी मोटिग के साथ में सीखा हुआ है, तो अगर आप लोग भी अगर अिसी कभी लाइफ में कोई परिशानी है, तो उस परिशानी को दूर एक ही तरीके से किया जा सकता है, या तो आपके पाल बहुत पैसा हो, या तो को आपके साथ में एक अच्छा साथ भूनर जुड़ जाएं किरिके हुनर इननसान को तरक्की को उपर रास्ते पर ले जाता है और आगे तक ले जाता है तो आज कि वीडियो में इतना ही और घूर फिर हम लोग नगफ वीडियो में भिलेंगे वीडियो को देखते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो समपने कोई भी प्राबलाम आती तो नीचे नमबर पर हमेरे समपर करें वीडियो में बने रहने के लिए थैंक्यू दोस्तों